Mobile के स्क्रीन को प्रोजेक्ट करना बहुत इजी है और इसको बनाएंगे kinemaster की मदद से। तो आपको दो वीडियो प्रिपेयर करना है। फर्स्ट एक स्क्रीन रिकॉर्ड करना है और फिर उसी स्क्रीन रिकॉर्डर को शूट करना है दूसरे कैमरे से। और जब ये दोनों वीडियो तैयार हो जाए फिर आपको आना है अपने मोबाइल के kinemaster पे और यहाँ पे sixteen is to nine ratio पे प्रोजेक्ट को ओपन कर लेना है। और अब हम यहाँ पे जो हमारे सेकंड वीडियो है उस वीडियो को सेलेक्ट करेंगे और वीडियो के बीच में किसी भी एक पोर्शन को हम कैप्चर एंड सेव कर लेंगे। बस ये हो गया कैप्चर एंड सेव्ड। अब इस वीडियो को कर देंगे डिलीट। अब जाएंगे मीडिया में और यहाँ पे हमने जो स्क्रीन रिकॉर्ड किया था वो वीडियो अपलोड करना है। हमने कर लिया। अब हम क्लिक करेंगे लेयर पे और यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इफेक्ट। ये जो आप देख रहे हो, जी हाँ, ये इफेक्ट आपके kinemaster में होना चाहिए। अगर ये इफेक्ट आपके kinemaster में नहीं है तो आपको आना है इसमें और इस इफेक्ट को इंस्टॉल कर लेना है और ये इफेक्ट को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करके इसे फुल स्क्रीन कर देना है। बस अब इसको डन कर देते हैं और इसको खींचना है पूरे वीडियो तक। अब हम लेयर पे फिर से क्लिक करेंगे और जाएंगे मीडिया पे और हमने अभी जो फोटो को कैप्चर किया था उस कैप्चर्ड फोटो को यहाँ पे ले आना है। ये आ गया मेरा कैप्चर्ड फोटो। अब मैं इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ। ये हो गया फुल स्क्रीन। अब इसको भी लंबा कर देना है, जितना लंबा मेरा प्रोजेक्ट है उतना लंबा इसको कर देनी है और इसके ओपेसिटी को थोड़ा सा कम कर देना है ताकि दोनों फोटो साइड बाय साइड दिखे। अब हम टैप करेंगे, जी हाँ, इस ब्लू लाइन पे टैप करेंगे और फिर हम सेटिंग में टैप करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो ये बहुत सारे सेटिंग्स हैं। ये सेटिंग को आप लेफ्ट राइट लेके उस स्क्रीन को इस तरह से एडजस्ट करो ताकि ये लगे कि ये मोबाइल फोन से ही उसका स्क्रीन प्रोजेक्ट हो रहा है। इसको अच्छी तरह से एडजस्ट करने के बाद आप इस फाइल को एक्सपोर्ट कर लो।
अब फिर से sixteen is to nine ratio पे एक नया प्रोजेक्ट को ओपन कर लेंगे और यहाँ पे मीडिया सेलेक्ट करेंगे वो सेकंड वीडियो। ये रहा मेरा सेकंड वीडियो। अब इसके अनवांटेड पोर्शन आप ट्रिम कर सकते हो। अब फिर से लेयर में जाके हम अभी जो फाइल रिसेंटली जिसको हमने एक्सपोर्ट किया था उसको ऐड कर लेंगे और इसको फुल स्क्रीन कर देंगे। ये हो गया फुल स्क्रीन। अब हम जाएंगे ब्लेंडिंग पे, ये रहा ब्लेंडिंग और यहाँ पे स्क्रीन पे टैप करेंगे। टैप करते ही हम देखेंगे आधा काम हमारा हो गया। अब हमें सिर्फ एडजस्ट करना है और इस तरह से एडजस्ट करेंगे ताकि जो वीडियो मोबाइल फोन में प्ले हो रहा है सेम वीडियो प्रोजेक्शन में भी दिखना चाहिए। बस हो गया आपका hologram रेडी।